नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। महाशिवरात्रि के दिन बेलपत्र को छूकर बोल दो ये मंत्र, जैसे भी होगी मनोकामना तुरंत होगी पूरी। जी हाँ दोस्तों, महाशिवरात्रि की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। सनातन धर्म में महाशिवरात्रि का विशेष महत्व है और इस बार का यह व्रत महाशिवरात्रि फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को 11 मार्च 2021 गुरुवार के दिन मनाई जाएगी। तो महाशिवरात्रि पर कई सारे महाशुभ संयोग बन रहे हैं, क्योंकि धनिष्ठा नक्षत्र में शिव जी और पार्वती की पूजा होगी, शिव नामक योग बन रहा है और इस दिन पूजा पाठ जल अभिषेक के रुद्राभिषेक कर भोलेनाथ को प्रसन्न करके सुख और सौभाग्य समृद्धि धन धान में वृद्धि संतान की प्राप्ति का वरदान भी मांगे जाएँगे। हमारे पुराणों में वर्णन है कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव जी को सबसे ज़्यादा बेलपत्र प्रिय होता है, इसलिए बेलपत्र इस दिन जरूर चढ़ाना चाहिए और इससे भोलेनाथ सबसे जल्दी प्रसन्न होते हैं बेलपत्र से, क्योंकि महाशिवरात्रि भोलेनाथ को पसंदीदा तिथि में से एक है। इस दिन को पवित्र इसलिए भी माना जाता है क्योंकि माँ पार्वती और शिव जी का विवाह हुआ था। अब इस शुभ तिथि पर शास्त्रों में कुछ खास प्रयोग बताए गए हैं जो आपके जीवन से हर परेशानियों को निकालने में निकालने को रास्ते भी बताते हैं। तो क्या ना इस महाशिवरात्रि के अवसर का, क्यों ना इस महाशिवरात्रि के अवसर का लाभ उठाया जाए और शिव जी को मनाया जाए, खासकर बेलपत्र से, क्योंकि बेलपत्र बहुत पवित्र और बहुत शुभ कारक माना जाता है। बेलपत्र को छूकर बस बोल दो ये मंत्र, फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है आपके जीवन में। देखिए महाशिवरात्रि शुभ तिथि पर मध्यरात्रि में शिव जी और माँ पार्वती की पूजा करने का विधान है। जैसे कि रात्रि, आज रात्रि बारह बज के छह मिनट से लेकर रात्रि बारह बज के पचपन मिनट तक का निशीथ काल का समय रहेगा। इस दिन सुख आरोग्य की प्राप्ति के लिए महामृत्युंजय मंत्र का जाप भी कर सकते हैं ताकि आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे और घर परिवार में सुख समृद्धि बनी रहे, जीवन में धन धान्य बनी रहे और आपकी जैसी भी मनोकामना हो तुरंत हाथों हाथ अगर पूरी करना चाहते हैं तो आज आप महादेव को पंचामृत से अभिषेक करें। पंचामृत से अभिषेक करने से जीवन में कभी भी कोई रोग नहीं या कोई दोष नहीं होता। पंचामृत में आप दूध, दही और थोड़ा सा गंगा जल डाल लें, शहद डाल लें और आप घी डाल लें। इन तमाम और चीज़ों से आप ये पंचामृत बना के भोलेनाथ को आप अभिषेक कराएँ। अगर आप इस दिन भोलेनाथ को भांग चढ़ाते हैं तो जीवन की सभी परेशानियां आपकी तत्काल नष्ट हो जाती हैं और भोलेनाथ सदैव कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। धतूरा चढ़ाने का बहुत बड़ा फल मिलता है। धतूरा जरूर महादेव शिवलिंग को चढ़ाना चाहिए इस दिन, महाशिवरात्रि के दिन। साथ ही साथ बैर और जो आम की जो बौर होती है उसको भी आप चढ़ाएं और जौ की जो डालियां होती हैं, जौ की बालियां, उसे भी आप जरूर अर्पित करें। खासकर इस दिन आप सफ़ेद पुष्प अर्पित करें। लेकिन दोस्तों, चूंकि हमारा टॉपिक है बेलपत्र को छूकर बोल दो ये मंत्र, दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन अगर बेलपत्र नहीं चढ़ाया गया तो मतलब कुछ भी नहीं चढ़ाया गया, क्योंकि भोलेनाथ को, भोले बाबा को, भोले भंडारी को बेलपत्र सबसे ज़्यादा प्रिय होता है। बेलपत्र अगर आपने अर्पित कर दिया महाशिवरात्रि के दिन तो मान लीजिए कि सोने पे सुहागा, आपकी जैसे भी होगी मनोकामना तुरंत होगी पूरी, चाहे शिक्षा, व्यापार, करियर, दाम्पत्य जीवन, संतान संबंधी हर एक मनोकामना आपकी भोलेनाथ पूरी करेंगे। तो दोस्तों, बेलपत्र तो आप ज़रूर चढ़ाते ही चढ़ाते हैं, तो क्या करें, दाहिने हाथ में बेलपत्र ले लें और क्या करें, एक थाली में ही ले लें और आप पहले स्नान करा दें भोले बाबा को। स्नान कराने के बाद बेलपत्र को आप चाहे ग्यारह ले लीजिए, चाहे इक्कीस या एक सौ आठ, अगर एक सौ आठ चढ़ाते हैं तो आपकी सारी मनोकामना जरूर कुछ ही दिनों में पूरी होगी। तो एक सौ आठ बेलपत्र ले लें या ग्यारह दल ले लें या इक्कीस दल ले लें और आपको दाहिने हाथ में लेके और शिवलिंग पर आप अर्पित करते हुए मतलब टच कर दे, छू लें और छूते समय बस आपको सिर्फ एक ही मंत्र बोलना है, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। इस मंत्र को बोलते हुए शिव जी को बेलपत्र अर्पित कर दें, या फिर आप बोल सकते हैं हर हर महादेव शंभु काशी विश्वनाथ गंगे। क्या बोलना है? हर हर शंभु काशी विश्वनाथ गंगे। इस मंत्र को भी आप बोल के भोलेनाथ को बेलपत्र अर्पित कर दें तो आपकी सारी मनोकामनाएं हाथों हाथ पूरी होगी, जीवन के सारे क्लेश नष्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों, इस बार की इस महाशिवरात्रि पर आप बेलपत्र चढ़ाते समय सिर्फ आपको दो ही चीज बोलना है। एक तो आपको बोलना है ओम नमः शिवाय इस मंत्र का, और दूसरा बोलना है हर हर महादेव शंभु काशी विश्वनाथ गंगे। जी हाँ दोस्तों, इन दो मंत्रों को बोल के बेलपत्र अर्पित कर दे तो मन की सभी मनो, आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी जरूर भोलेनाथ करेंगे। तो दोस्तों, इस महाशिवरात्रि के दिन इन दो मंत्रों को बेलपत्र को छूते समय जरूर बोलना है। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। हर हर महादेव।